दुनिया में ग्रीन हाउस गैसों के तीसरे सबसे बड़े उत्सर्जन के रूप में भारत जलवायु परिवर्तन के खिलाफ वैश्विक लड़ाई में एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी बन चुका है। इंटरनेशनल इकोनॉमी और geo-politics मामले में अपने बढ़ते प्रभाव के मुताबिक भारत पिछले कुछ वर्षों में वार्षिक जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में तेजी से सक्रिय हो गया है। यह जलवायु परिवर्तन को लेकर यूनाइटेड नेशन के conference of parties CPP कार्यक्रम है और इस बार इसकी 28वीं बैठक होने वाली है, लिहाजा इसे COP28 नाम दिया गया है। हालांकि भारत ने 2008 में इनमें से एक सम्मेलन की मेजबानी भी की थी, लेकिन उस समय कॉप के बहुत सरल मामले हुआ करते थे, जिसमें केवल जलवायु वार्ताकार और कुछ पर्यावरण मंत्री ही शामिल होते थे। वे उन बेहद हाई प्रोफाइल घटनाओं से बहुत अलग थे जो हाल ही में COP बन गए हैं। 2009 में कोपेनहेगन में COP15, 2015 में पेरिस में COP21 और COP2021 में ग्लासगो में COP26 शिखर सम्मेलन के दौरान 100 से ज्यादा देशों के राष्ट्राध्यक्षों ने हिस्सा लिया था। और अब COP दुनिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम बन गया है। और अब COP दुनिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम बन गया है और इस बार कम से कम 160 देशों के राष्ट्राध्यक्ष इसमें हिस्सा लेने वाले हैं। कोई भी प्रस्ताव जो भारत से अपने उत्सर्जन को कम करने के लिए कहता है, उस पर नई Delhi सख्ती से मनाही लगाता है। भारत की जलवायु कार्रवाइयां उत्सर्जन की तीव्रता या जीडीपी के प्रति इकाई उत्सर्जन के संदर्भ में तय की गई है, न कि सीधे उत्सर्जन पर। इसका मतलब यह है कि हालांकि भारत का उत्सर्जन बढ़ता रहेगा, अल्प और मध्यम अवधि में सकल घरेलू उत्पाद के अनुपात में उत्सर्जन में गिरावट आएगी। परिणामस्वरूप भारत अपने उत्सर्जन के लिए शिखर या शिखर वर्ष को परिभाषित करने के किसी भी सुझाव को अस्वीकार करता है। भारत को कोयले से चलने वाले बिजली संयंत्रों को तत्काल बंद करने की मांग अस्वीकार लगती है। भारत का कहना है कि उसे कम से कम डेढ़ दशक तक बिजली उत्पादन के लिए कोयले पर निर्भर रहना होगा। इसके अलावा कृषि क्षेत्र में उत्सर्जन में कटौती एक सेक्टर है जिसे भारत को सख्त ऐतराज है। पशुपालन के साथ साथ कृषि क्षेत्र भारत के वार्षिक उत्सर्जन का लगभग 15% हिस्सा है। यह मुख्य रूप से मीथेन है, जो कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में अधिक शक्तिशाली greenhouse गैस है, लेकिन वायुमंडल में कम से कम तक ये रहती है। कृषि से उत्सर्जन में कटौती पर सहमति का मतलब फसल पैटर्न में बदलाव हो सकता है और इसका भारत की खाद्य सुरक्षा पर बड़ा प्रभाव पड़ सकता है। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए Punjab Kesari. आपका बहुत बहुत धन्यवाद।